Hello guys, welcome again on my YouTube channel. तो जो नई बुक का ये जो सेकंड वाला क्यू कार्ड है, describe a time when you were late, उस समय की बात करो जब आप लेट थे। क्यूज है when it was, why you were late, how you felt about being late. ठीक है, तो स्टार्ट करने से पहले थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे दूं। संडे को मेरी एक बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास होती है, स्पीकिंग राइटिंग करते हैं उसमें मोस्टली हम कई बार रीडिंग भी कर लेते हैं, दो घंटे की क्लास रहती है वो। उसको ज्वाइन करने के लिए जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसके ऊपर क्लिक करो तो और आप क्लास के लिए एलिजिबल हो जाओगे। सब्सक्राइब ज़रूर करो मेरे चैनल को, आपके आपसे और कुछ भी नहीं ले रहा मैं, खाली सब्सक्राइबर ही ले रहा हूँ। ठीक है, आप सब्सक्राइब ज़रूर करो चैनल को और बेल ज़रूर प्रेस कर देना। और एक जो मैं रिज़ल्ट शो करता हूँ हर वीडियो में, ये एक बच्चा है अपना गुरिंदर सिंह, इन्होंने 7.5 बैंड स्कोर गेट किए हैं और इनके रीडिंग में भी 7.5 है। क्लास को ज्वाइन करने के लिए आप ये जो नंबर दे रखे हैं इनके ऊपर कांटेक्ट कर सकते हो। ठीक है, चलो तो हम क्यू कार्ड स्टार्ट करते हैं कि describe a time when you were late. From my childhood to this present time I have encountered so many situation when I was being late to go somewhere. मेरे बचपन से लेके आज तक मैंने बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस फेस की हैं जब मैं लेट हो रहा था कहीं जाने के लिए। Mostly my experience was lousy, ज़्यादातर मेरा जो एक्सपीरियंस है वो अच्छा नहीं रहा। However, here I would like to narrate about a time when I was late to reach the stadium for the match. यहाँ पे जो मैं बात करने वाला हूँ वो मैं उस टाइम की बात करने वाला हूँ जब मैंने स्टेडियम में जाना था बट मैं लेट हो गया। I vividly remember it was a time when I was in my twelfth standard. मुझे अच्छी तरह से याद है ये उस समय की बात है जब मैं अपनी ट्वेल्थ क्लास में था। उस समय my friend and I had a badminton match in Shimla. मेरे फ्रेंड और मेरा जो है वो बैडमिंटन का मैच था शिमला में। On the match day, match day वाले दिन, we started our journey at approximately seven o'clock. हमने सात बजे लगभग अपनी जर्नी स्टार्ट की और लगभग नाइन ए एम, नाइन, नौ बजे मॉर्निंग में हम सोलन पहुंच गए, which is a district of Himachal, जो कि एक जिला है, डिस्ट्रिक्ट है कहाँ की, हिमाचल की। ड्यू टू एवालांचेस, एवालांचेस यहाँ पे वोकेबलरी है। एवालांचेस क्या होती है? Sudden snow in hilly areas. मान लो, मान लो कहीं स्नो पड़ी हुई है बट वो टूट गई है और वो सड़क पे आ गई है, तो एवालांचेस उसको बोलते हैं। ठीक है, there was a huge traffic snarl and we stuck over there. तो ड्यू टू एवालांचेस वहाँ पे बहुत एक ट्रैफिक स्नैरल हो गया, लंबी लाइन लग गई, ट्रैफिक स्नैरल लंबी लाइन लग जानी, ठीक है, व्हीकल्स की। तो हम वहाँ पे स्टक हो गए। Neither we could go ahead nor back. अब हिली एरिया था, ना तो आगे जा सकते थे ना पीछे आ सकते थे, लेफ्ट राइट, राइट पे तो खाई थी, है ना, तो ना तो हम आगे जा सकते थे ना पीछे आ सकते थे। I was shivering like a leaf because of cold winds. तो मैं सर्दी की ठंडी हवा की वजह से पत्ते की तरह कांप रहा था। शिवरिंग लाइक अ लीफ एक ईडियम है। After waiting two hours a tea seller seller came and we drank tea. दो घंटे वेट करने के बाद एक चाय वाला आया और हमने चाय पी। The thought of playing playing a match the thought of playing a match was running through my mind but the bottleneck was extensive. जो मैच खेलने का थॉट था वो मेरे माइंड में दौड़ रहा था, बट जो बोटल नेक, बोटल नेक होता है अड़िक्का, अड़िक्का किस चीज़ का? ट्रैफिक का, वो बहुत एक्सटेंसिव था। एक्सटेंसिव मतलब लार्ज, बड़ा, ठीक है। We reached around four hour late from the given time. जो टाइम दिया गया था उस टाइम से हम चार घंटे लेट पहुंचे। As a result we had been disqualified, तो हम तो डिस्क्वालीफाई किए जा चुके थे। When it comes to the question that what I felt about this, जब इस सवाल पे बात आती तो मैंने महसूस क्या किया? To be honest I have nothing to speak good in favour of this. ईमानदारी से बोलूँ तो मेरे पास कुछ भी अच्छा नहीं है इसके बारे में बोलने के लिए। Because had we not encountered such situation, अगर हमने इस सिचुएशन का सामना ना किया होता ट्रैफिक वाली का, we would have played the match and maybe won it too. तो शायद हमने मैच खेला होता और शायद हम जीत भी गए होते। Even I can say this situation had not only squandered my time but also money. यहाँ तक कि इस सिचुएशन ने खाली मेरा टाइम ख़राब नहीं किया बट पैसा भी ख़राब किया। Because I had to start the engine of my car for taking heat. Heat लेने के लिए मुझे अपनी कार का इंजन स्टार्ट ही रखना पड़ा। It was not too good experience, ये कुछ ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस नहीं था। All in all this was a time when I was late. तो सारी बातें कर कर आके ये वो टाइम था जब मैं लेट था। अब आपको फील तो आ रहा होगा कि इस सर के क्यू कार्ड्स ना कुछ सेम सेम लगते हैं और याद करने बहुत ईजी हैं। और जो बच्चा इस वीडियो तक आया ना वो कमेंट करो कि उम, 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 आप लिखो इजी पीजी लिख दो, हाँ इजी पीजी, मुझे पता चल जाएगा कौन बच्चा यहाँ तक पहुँचा है।